पंडित की बकरी। पुराने समय की बात है। एक पंडित अग्निदेव की पूजा करता था। एक दिन उसके एक जजमान ने उसे एक मोटी बकरी भेंट में दी। पंडित ने बकरी को अपने कंधे पर उठाया और अपने घर की ओर चल पड़ा। रास्ते में जब वह जंगल से गुजर रहा था, तीन चोरों की नज़र उस बकरी पर पड़ी। एक चोर बोला, अगर हमें यह बकरी मिल जाए तो आज हम दावत उड़ाएँगे। तीन चोरों ने मिलकर यह तय किया कि वे पंडित को ठग कर उसकी बकरी छीन लेंगे। पहला चोर पंडित के पास गया और बोला, इस मैले कुत्ते को अपने कंधे पर रखकर कहाँ जा रहे हो पंडित जी? पंडित चिढ़कर बोला, यह कुत्ता नहीं बकरी है, मैं इसे अपने घर ले जा रहा हूँ। मूर्ख पंडित आगे अपने घर के लिए चल पड़ा। अब दूसरा चोर उसके पास आया और बोला, पंडित जी, आप एक मरे हुए बछड़े को कंधे पर उठाकर क्यों घूम रहे हो? इस बार पंडित बोला, मुझे समझ नहीं आ रहा तुम इसे मृत बछड़ा क्यों बोल रहे हो, यह तो बकरी है। पंडित आगे बढ़ा। थोड़ी दूरी पर उसे तीसरा चोर मिला। वह पंडित से बोला, इस बंदर को अपने कंधे पर उठाकर तुमने अपने धर्म का अपमान किया है। अब पंडित थोड़ा घबरा गया। असमंजस की स्थिति में उसने सोचा, तीनों में से एक भी व्यक्ति ने यह नहीं कहा कि मैं बकरी को लेकर जा रहा हूँ, कहीं यह कोई बहरूपिया राक्षस तो नहीं। पंडित डर गया। डर के मारे उसने बकरी को वहीं फेंका और अपने घर की ओर भागा। तीनों चोर ठहाका लगाते हुए वहाँ से आए और बकरी को लेकर चले गए।